इस विलोग में मैं आपको रूबरू कराऊंगा मटन कोर्मा मटन बिरियानी और संबल के मशूर कवाब संबल के मशूर कवाबों से और तूत के कुल्चे से तो आज की दावत का पूरा निजाम राइस भाई के हाथ में हमारे रामपुर के रहने वाले हैं और आपको भी ऐसे फंक्शन करवाने हैं तो हमारे राइस भाई सराप्तकर है मैं इनका कार्ड डिस्प्ले पर डिस्क्राप्शन में का नंबर डाल दूगा तो यह नाशर भाई ठीक है बाई बोल दो देखिए विलॉग को लास्टा ग्लास में देखना चुकि इस विलॉग में आपको कुछ अट्रेक्टिव सीन भी दिखाऊंगा फैमिली के बच्चों के काले दिन का खाना खाते हैं और फिर शाम का आपको पूरा प्रोगाम दिखाऊंगा मैं तो यह है इर्फान खां का घर लंच में पीली ताहरी और दई खाया इससे इंज्वाई किया और यह हमारा चुड़ियों का पिंजरा बहुत खुब्सूरत यह बिना पानी का सुविंग पूल है और सुविंग पूल में इंज्वाई करते बच्चे कि अधिंगके टूब्सूरत भी जिस इंडीन बनात्या की तो अधिवाई इंडीन भी आपके यहां पर देखिए ने बनागा जान यहां पर देखिए भगोने बना लिए पनी के मसाले और यह चिकन फ्राइशिन और साथ में यह बिस लेटर हर किसी को बूर दूर मिलता है यह बनाने के लिए इंहोंने भी चाय बनाई है यह ज़िए राइस भाई की तरफ से मिले है अलम्द लिल्ला है यह है और यह है मतन बनते ही देखने में मज़ा बया इसको बनाने का तरीका है कर दिमील दाने क्या मखने तन को अब धॉमा अबक एक अनुश्यां के में सांसमा ब क्या हो नहीं क्यांने क्या आ यह रैंच दिव्ल whale इमें क्या उक्यों नहीं कि आधें rethink क्येड अधे मशी लुस्क्राइज मम अधें रुक्री में क्याद फ़्यंतो क्या रेक्या की सफमा वोड़ी तयार हो जाती है तो हमें इसको वरून प्यासा बाते हैं इसे जाए के पर परिश बढ़िया हो जाता तो बर्श तेस होता है रामपुरी बोर्मे का डिश बाता है हमारे कुछ अजीज दोस्त आगये हैं रामपुर से है है रामपुरी खिए यह यह यहां है रहा है क्या भाइट रहा हुआ इस कि अपुछ प्ले से जुड़ करते हैं है यह दावत से पहले का कुछ वक्त है जिसमें हमने इंजॉय किया गर के अंदर ही और यह गुडिया है जिसने कुरान मुकंबल किया और इसी के वज़े से यह आज पार्टी मुनक्किद हुई है कि अलएक्तर स्सक्षा कि अलएकुम असलाम रह लाच है जल्ए तो कुड़िया हमारी यह जेकर डालाएं किसमें इसमें सपय दिलाची यह मिन्य बारुदा यह रवा दूदा इसे परेली कुल्चा है बरेली कुल्चा जिससे बुलते हैं जब इसको दूद के साथ बनाया जाता है और इसमें पानी भी दूद का ही पानी मिलाया जाता है ये सब कुछ डालने के बाद ही एक भहुती शांदार कुल्चा बनके निकल के आता है जिसका जायका भूती उंदा होता है कपड़े नहीं पहने अपने कपड़े पुराने लग रहे हैं पुराने लग रहे हैं मचे तो देखो तो ने क्या लगा हुआ इस पर पुराने कपड़े हैं जो कहना कैमरे में कीजिए सबूत के साथ यह दूसरी टीम आ गई हमारी इस टीम में शारुक भाई श्याजी भाई मामून भाई यह पूरा गुरुप आ गया है इंजॉइमेंट का मजमूह आई है यह समझे आप नादे बाग कैसे हैं आप अलहम्दूरे लिल्ला कट जाएगी पूरी पार्किंग फुल गई है आई थिंक सब आई गए हैं कुछी लोग आने से रह गए हैं बस और प्रोग्राम चालू हो गया है देखिए आप त्यारी चल लेगी जोरो शोरो से सब आफस में गुफ्तुगू कर रहे हैं कि कब तक प्रोग्राम रेडी होगा कब नमबर आएगा इन कबाबों का हसीन कबाबों का और सबसे पहले इन्हें मैंने ही अपने लगों पर लगाया कि यह वही शांदार कुल्चे हैं जिनको तो बनाया गया था कि कैसे कवाब है कि अब तो अब प्रोग्राम पुरा रेडी हो गया है अब चलते हैं हौल के अंदर अब जाने हैं पाइटी के अंदर पाइटीन है मतलब जो फंचन है उसके अंदर यह है खाना शुरू होने से पहले की गुफ्तगू तबादला ख्याल जो हर जगा आम है और यह हैं संबल के लजीज कवाब मैंने तो पहली बार खाए मज़ा ही आ गया तैयार हो गई है मटन मिरियानी रईस भाई के हाथ की उम्दा और आला पहला गुरूप बैठ गया है खाना खाने के लिए तो हमने सोचा हम भी दाखिर क्यों करें कर्का तैयार है अब गए अब यह हमारे इम्रान भाई है इम्रान शट से प्यार से इम्रान शट पुलाते हैं आपका दाएं क्या कर दोस्त के सामें नेक्स टे की कुट बॉनी हो गई है अब घर जाएंगे तयार होकर सामने तन्न भाई भी बैठें उट गए है और अब वापस रामपुर जाने की बारी है तो मिलते हैं नेक्स व्लॉग में ठीक है बाई बोल दो बाई